तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो सबसे पहले तो ये ध्यान रखिएगा कि आपने अगर आपने नेट पास किया हुआ है या फिर आपने पीएचडी की हुई है तभी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो जो पद है वो एसोसिएट प्रोफेसर और assistant professor के पद हैं और साथ ही साथ प्रोफेसर के भी पद हैं। एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर बनने के लिए आपके पास अनुभव चाहिए, एक्सपीरियंस चाहिए, लेकिन अगर आप फ्रेशर हैं तो आप assistantprofessor के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो कौन-कौन से पद हैं ये मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि मेन मेन पद मैं आपको बताता हूँ, बाकी notification आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप देख लीजिएगा। Chemistry, physics, mathematics, history and archaeology, साथ ही साथ political science, geography, pharmaceutical science. Then after यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Hindi, English, Sanskrit, political science, economics, history, physics, chemistry, mathematics, मतलब बहुत सारे विषय हैं यहाँ पर, काफ़ी लंबी लिस्ट है। तो देख लीजिएगा, जहाँ पर भी आप आवेदन करना चाहें तो आवेदन आप कर सकते हैं। notification कहाँ से जारी हुआ है तो ये मैं आपको बता देता हूँ। उसके पहले पे स्केल देख लीजिए। अगर आप assistantprofessor के लिए चुने जाते हैं तो आपको जो है सत्तावन हज़ार सात सौ से लेकर एक लाख बयासी हज़ार चार सौ रुपये तक की जो सैलरी है वो मिलेगी, ठीक है। और विद एंट्री पे ऑफ सत्तावन हज़ार सात सौ, तो मतलब काफ़ी आकर्षक आपको सैलरी इसमें मिल रही है। और बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं बहुत शॉर्ट में आपको बता रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है कि आपके पास समय कम होता है, लेकिन ये जानकारी आपके लिए अहम है तो इसलिए मैं आपको दे रहा हूँ। ऑनलाइन आवेदन जो है वो शुरू हो रहे हैं 20 जनवरी से और ये चलेंगे कब तक, तो 10 फरवरी तक चलेंगे। वैकेंसी कहाँ से आई है? भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय, भगत फूल सिंह महिला विश्वविद्यालय, और ये कहाँ पर स्थित है, तो ये सोनीपत हरियाणा में स्थित है। वैसे तो यह एक स्टेट यूनिवर्सिटी है, लेकिन अब यहाँ पर क्योंकि सारी सैलरी वगैरह जो होती है वो राज्य सरकार देती है, तो मतलब सब कुछ यहाँ पर, अब आप समझ रहे हैं कि जो राज्य विश्वविद्यालय होते हैं उसमें भी काम करने का एक अलग ही मज़ा है। केंद्रीय विश्वविद्यालय से जो सुविधाएँ होती हैं वो उन्नीस नहीं होती हैं, मतलब सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएँगी, ठीक है। तो अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आप इस notification को पढ़ लीजिएगा, पढ़ने के बाद आप आवेदन कीजिएगा। कुछ मुख्य जानकारियाँ मैं आपको और भी उपलब्ध करवा देता हूँ। आवेदन से पहले आप लोग इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस को ज़रूर पढ़िएगा। जो स्लेट है, मतलब जो एस एल ई टी होता है, स्टेट लेवल एलिजिबिलिटी टेस्ट, वो सिर्फ हरियाणा से अगर आपने किया हुआ है तभी आप आवेदन कर पाएँगे, लेकिन नेट कहीं से भी आपने किया हो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी जो जानकारी है उसको भी आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। देन आफ्टर official website पर जाकर ही आपको आवेदन करना है। notification में सारी बातें आपको बिल्कुल क्लियर कट बता दी गई हैं। और यहाँ पर जो रिजर्वेशन की प्रक्रिया है वो सिर्फ हरियाणा के जो स्टूडेंट हैं सिर्फ उन्हीं को मिलेगी।
एलिजिबिलिटी में कुछ खास नहीं है। एलिजिबिलिटी का मतलब है कि आपने पीजी किया हुआ हो और पीजी में कम से कम पचपन प्रतिशत अंक हो और उसके बाद आपने नेट किया हुआ हो। इसके अलावा अगर आपने स्लेट पास किया है या सेट पास किया है कहाँ से, हरियाणा से, तो भी आप एलिजिबल हैं। और अगर आपने जो है नियमानुसार पीएचडी की हुई है, मतलब आपकी जो पीएचडी है वो जुलाई ग्यारह दो हज़ार नौ से पहले अवार्डेड है, तब भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। लाइब्रेरियन के लिए जो पद है उसमें आपको देख, यहाँ पर देखिए कि मतलब बताया गया है कि लाइब्रेरी साइंस या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपके पास पीजी हो, साथ ही साथ दस साल का अनुभव भी मांगा गया है। तो सारी चीज़ें पढ़ लीजिएगा, आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। शानदार मतलब ऑफर है और अगर आपका सिलेक्शन होता है तो एक बहुत ही शानदार यूनिवर्सिटी में आपको काम करने का अवसर मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की थोड़ी सी अपडेट जो कि आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। Thank you so much.